तो हलो बच्चों कैसे हैं आप सबम उम्मिद करते हूं आप लोग सोवक बढ़ी होंगे और च्छे तरी के से प्रहाई कर रहें होंगे बच्चो जैसे कि आप सभी लोग पता है कि हमने परिच्छा पर अंतिम प्रहार बहिया करना इस्टार्ट कर चुके हैं और परिच्छा के खोपड़ी पर हम छेद करना इस्टार्ट कर चुके छली छली करने वाले पुरे परिच्छा को तावर तोड तावर तोड हम महनत करने वाले सर ऐसे तयारी करेंगे कि एक्ζामिनर भी एक्जामिनर भी कहेगा कि भी यह क्या लड़का बहतरी लिए निखता तर रüyorsun टाकर किसे महौल कर देंगे बच्चों तो आज आए आज किस क्लास को में स्टार्ट करते हैं तो बच्चों जैसे कि आप सभी लोगों को मालूम है कि हम लोग बात कर रहे हैं अंतिम प्रहार के बारे में और अंतिम प्रहार बच्चों अभी तक मैंने आपको अध्याद 10 तक के बच्चों के बारे में नहीं मिल रहा है तो उन बच्चों सो मैं कहना चाहता हूं कि जो हमारे ऊफिसवाले आप काल कर दीजिए प्रस्तल आपको WhatsApp भी कर दिये जाएगा आपको WhatsApp में भी आपको PDF सेंट कर दिये जाएगा अब वहां से जाकर भी आप इसको देख सकते हैं पीडियेप को डाउनलोड करकर पढ़ सकते हैं बड़े अराम से पढ़ सकते हैं बड़े मज़े के साथ पढ़ सकते हैं बस पढ़ते रही है पढ़ते रही है जितना जादा पढ़ेंगे उतने ही जादा तर आप अचाने से तीन अध्याख क्यों कि जो अध्याख आपका आता है ग्यारा बारा और यह तेरा तेरा यह जो तेनों अध्याख बारा को मैं यहाँ पर बताने वालों अपने और इस सलुसन के लिए आपको जाना पड़ेगा मिसंज 2023 के अंतरगत जहां बाइया मेरे बने हुए है प्लेइलिस्ट हाँ बिल्कुल मेरे प्लेइलिस्ट बने हुए है पूरे 50 के 50 वुड़े मिल जाएंगे उसमें से आप जाएंगे 11 12 और 13 सभी को देख लेना है सभी मोस्ट इंप पड़ेगा सर मिसंज दोहजार तेइस में तो चलिए बच्चों हम चलने वाले हैं अपने पिटारा की तरफ जहां मैं आज आपको खजाना दिखाने वाला हूं खजाना बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टन को खजाना आजम खोलने वाले है अध्याय 11 12 और 13 का तो अध्याय 11 क को बताने से पहले कुछ बेसिक कोन सेप्टर के बारे बताने वाला हूं जो कि आगे आपको सालो करने के लिए बहुत ज्यादा हैलप करने वाली है इसको बताने की ज़रत तो नहीं थी क्यों क्योंकि मैंने इसको मिसंद दोहजार 23 के अंतरगा बता कर रखा हुआ है अगर पर नहीं देखना है तो वहां पर जाकर देख लो अगर वहां नहीं देख पा रहे हैं तो यहीं देख लो जहां पर भी आपको टाइम मिल रहा है जैसे भी आपको टाइम मिल रहा है जहां पर भी आपको देखना देखें लेकिन पढ़िए बस पढ़ते रही है ठीक है चलिए तो कुछ चीजों के बारे में हम जानना चाहेंगा और यहां पर दिख चुका है आपको एक स्क्रीन पर लिखा हुआ कुछ सरी यहां पर क्या लिखा हुआ है सर यहां पर समुरूपता लिखा हुआ है सरी समुरूपता क्या होते हैं चलो एक बर इसको पढ़ते हैं बैतरी इं सभी लंबाईयों को समान अनुपात में घटा कर या फिर बढ़ा कर पहली आकृति प्राप्त की जा सकती है तो यह दोनों आकृतिया परस पर समुरूप है अब इतना लंबा चोड़ आपको याद रखने की जुरत नहीं है सिंपल से लेंग्वज में आपको मैं समझाता हूं बच्चो सभी लोग अपना आप अपने चहरों को बिल्कुल सुबह उड़ते ही उपड़ते ही क्या करते होगे आईना जरूर देखते होगे कि आज मैं कैसा दिख रहा हूं करके अगर अगर आपका आईना आपसे बड़ा हुआ तो आपका जो चित्र बनता जो आपका प्र सभी जो body के part होते है वह घटते हैं या फिर बढ़ते है अगर दर्पन चोटा हुआ तो छोटा प्रतिवी मनता अगर दर्पान बड़ा होता है तो बड़़ा प्रतिवी मनता है ऐसा बिलकुर नहीं होता है कि पेर बड़ा हो गया हाथ चोटा हो गया फिर आखें छोटी हो पर चलो मैंने एक त्रीभूझ बनाया क्या बनाया चलो मैं एक नम भी देने वाला हूं तरिभूझ को 70책 तो अगर 30 जिसने अशर य legit में बराबर होते łatना संभाहु तर यहां पर मैंने कर लिया जबहां चुटा प्रतिविंब Bennेगा चोटा परतिविंब जो इसको हमने देंस Если जैए ऐडेस बी डेस और यह देस देश दे दिया क्यों क्योंकि सर यह जो अनुपायत में कम किये चलो 55 cm कम किया तो 55 संटी मिटन अब हो जाएंगे इसके सभी भूजाओं का मां तो यहां पर पांस सेंटी मिटन यह पांस सेंटी मिटने मुटन कह और यह अगला वाली जो भूज अधिए लिए भी is यदि क्या है समुरूफ है तो गड़ीती रूप में कैसे लिखते हैं तो यहां पर इसको लिखा कैसा जाता है लिखते हैं और यहां पर न साब जैसा तो कुछ बराते हैं साब जैसा बना दिये फिर दूसरे वाले को चिपका दो सर यह हो जाएगा A-DES B-DES और यह स्टी डेस गड़िती रूप में समरूप को ऐसे दर्सा आ जाता है यह जो आपको साब जैसे दिख रहा है ना बच्चो इसी को बोलते हम समरूपता का चिन्न क्या करते हैं सर समरूपता का चिन्न करते हैं आई होप यह आपको अच्छे से समझ में आगया होगा अगर किसी भी तरह के डाउट चल रहे हैं आपके दिमाग में तो बिल्कुल कमेंड बॉक्स जो हो आपके लिए ही बनवाया गया है ताकि आप कमेंड करो अपने कंफुजन को दूर करो इसलिए कमेंड बॉक्स को बनव अब यह स्केलिंग क्या होता है चलिए इसकेलिंग का अर्थ है अकार में बदलाओ करना एक बार तो यहीं से कुछ लिए था कि इसकेलिंग का अर्थ होता है अकार में बदलाओ करना और जेक्टी को स्टर में ऐसी ही लाइने पूछ जाती है कि इसकेलिंग करना इसकेलिंग का अर्थ है खाली स्थान करना तो बदलाओ करना क्या करना बदलाओ करना परिवर्तन करना चेंजस करना बिल्कुछ सर्मिस को समझ लिए यानि की अकार को अकार को बड़ा या फिर छोटा करना यह किसका काम कहलाता सर्य इसकेलिंग कहलाता क्या करता अकार को बड़ा कर चाहिए कि अकार बड़ा या छोटा करें तो उसकी आक्रिती में कोई भी परिवर्ता नहों और समरुपता का गूर बरकरार रहे जैसे कि बच्चों मैंने यहां पर आपको दो त्रिभुज लेकर दिखाया हुआ था दोनों त्रिभुज क्या थे समरुप थे तो यहां पर एक निश्चित अनुपात में घटकर हमें यह दूसरा वाला प्रतिविम प्राप्ता हुआ था त्रिभुज प्राप्ता हुआ था एबी से दोनों की आक्रिती में कोई फरक नहीं है यहां पर निश्चित अनुपात में घटकर यह दूसरा वाला मिला है ऐसा तो बिलकूर नही तो तो कि स्केलिंग का मतलब भी हम सब्सक्रार करना और एस लिग करते हैं हमें इस बात पर विशेज़े रूप से ध्यान देना होता है कि अकार में जब बदलाव करते हैं तो आकृति कोई भी परिवर्तन नहीं होना चाहिए उसमें समरुपता का गुड़ बरकरार रहना चाहिए चुछ चलिए सर यह समझ लिया आगे कुछ और कहने चाहोगे क्या बिल्कुल मैं कहूंगा कि यहां पर आता हूँ देखो अगला कहने जा रहा हूं सर इसकेल गुड़क के बारे में सर यह समुरुपता कि माप में विशेश अनुपात होता है जिसे scale गुड़क कहते हैं, scale गुड़क का उपयोग करके किसी आकरिती को आवस्चता निस्चित अनुपात में बड़ा या छोटा किया जा सकता है, बच्चो इसका simple से उधारन है, हमारा जो 36 गड़ा बहुत बड़ा राज्या है, बहुत विसाल राज्या बच्चो, लेकिन उसको हम मैप में यह छोटे से मैप में उसको दिखा देते हैं, इतने बड़े 36 गड़ा राज्या को छोटे से मैप में कैसे दिखा पाते हैं, तो इसका इसकेल गुड़क की सहाथा से हमने क्या कि बड़े से 36 गड़क जो हमारा राजिया है उसको एद्दम छोटे से सोटे से हम मैप में दिखा देते हैं यह कहाता है बच्चों हमारा तरह दिए तरफ दो मनें बच्चों दो तरफ बना दिया अभी तो फिलाल एक बनाएं अभी एक बनाएं तो कि बनाओं दूसरा अभी सर इसको कुछ नाम देने चाहूंगे क्या बिल्कुल नाम दूंगा सर यह हो जागए ABC सर आपने इसको ABC नाम दे दिया लेकिन भुजाओं की लंबाई तो आप लिखे इने बिल्कुल में लिखने वाला हूं चलो माल लेखते हैं कि ददद सेंटीमेटर है कितना बच्चों स सर आपने संटीमेटर तो सभी भुजाओं को कर दिया लेकिन आप दो तिर्भुज दो तिर्भुज बोर थे एकी तिर्भुज बना कर रहो भाईया धैरीय बनाकर रहो पैसेंस बहुत जरूरी है ठीक है चलिए अब दूसरा तिर्भुज बनाता हूं मैं समरुप सर यह पास सेंटीमीटर हुआ इसको भी पास सेंटीमीटर लो और वाली भुझा को भी साथ Whether छिपका दो छिपकाद यह अब यह कंद दोनों जो सम रुप है क्या है वजैंने जो प्रतेक भुजा की लंबाई थी तिर्भूज की उसको मैंने विशेश अनुपात में घटा के सभी भूजाओं को विशेश अनुपात में घटा के छोटा वाला तिर्भूज बना लिया है जिसमें से प्रत्य भूजा की लंबाई सर्थ 5-5 cm है अगर आपको यहां पर निकालना है तो कैसे निकालोगे देखो बहुत सिंपल होता है एक कोश्चन में आने वाला है आपने क्या कि है सर हमने बड़े वाले तिर्भूज को लिया और उसका छोटा वाले तिर्भूज बना दिया समरूप तिर्भूज बना दिया तो यहां पर अब आकको निकालना है सर इसकेल गुड़क निकालो तो इस दस सेंटीमिटर को देखो अब इसका इसकी संगत भूजा इस भूजा की संगत भूजा यह होने वाली है दोनों को देदो आप भाग तो दस को देखो यह दस मिटर दस सेंटीमिटर था और यह पांस सेंटीमिटर था दोनों को भाग देंगे सर हमे मिल चुका प lleva तो इसकेल गूडख क्या मिला मेरे प्याने बच्चों सर्दो मिल चुका निकाल सकते हो पहली कंडिशन अब D balu किया क्या करने वाला हो अब आपने अभी क्या किया है सर बड़ेसे हमने छोटे बनाया है अगर अगर यहां पर यह चित्र पहले आपको दे देता है कि यहां पर न यह पी आर जो है वो 5 सेंटीमीटर है और इसकी संगत जो भूजा है वो एस्टी जो है 10 सेंटीमीटर है तब आपको इसकेल गुड़क बताना आपको यह दिया गया है और यह आपको निकालना है तो अब क्या करेंगे इसको थोड़ा सा हetaan चुका है पहले दो था अब हो चुका एक दो बढ़े से छोटे में गए तो दो अब छोटे से बढ़े में गये सरी ये एक बटा दो बदल चुका इस तर्वस से बच्चों हम निकालते है सकते हैं बच्चो निकाल सकते हैं कि बीषी के संगध भूजा आपको सर दिखरा है क्यों आर दोनों का स्केल निकालोगे यह दिया है तो यहने निकालोगे तो दस को पांस से भाग दे दोगे अब यह दिया question पूछे जाते हैं अब descriptive type के question सर कहां से आएंगे अब मैं अपना खजाना खजाना खोलने वाला हूं आप लोगों के लिए और यह खुल चुका है आपका सिमसिम खुल चुका आपका अध्याय गयारा का Most important question चलें यहाँ पर मैं लिक देता हूँ एध्याय मैंसर नहीं नहीं होना है सभीकोस्टánh कு मैंने टैनी स्टार देंगो चाप इसको टैनी स्टार लगाके रखे रहो एक और जो कोशन आता है यह पाइफागोरस पर्मे को 2022 में पिछले साल ही पुछ ले गटा तो इस साल पुछे जाने के चांसे कम बनते हैं पुछ देगा तो क्या है यहां पर मैं इसको सामीन नहीं किया हूं लेकिन मिसंद 2023 के अंतरगत आपको मिल जाएगा पाइथा गुरस पर में भी तो दोनों पर में से पेपर में मिलने वाला है यह पांच कोईस्चन पहले करोगे उसके बाद मिसन 2023 में दो तीन और कोईस्चन है उसको भी आप देखकर पढ़ लोगे अगर आपको लगता कि वीडियो देखने के टाइम नहीं सार नोट सो दे दो तो डिस्क्रिप्शन किसलिए बना भी या डि समझ में आ जाएगा पीडियेव को देखकर पढ़े लिए बच्चा ठीके चलिए अपने अध्याय ग्यारा के तो मोस्ट इंपॉर्टन को तो बता दिया अब और कुछ कहना चाहोगा क्या तो बच्चों मां तीन अध्याय के यहां पर मोस्ट इंपॉर्टन को बताने के लि दोटोरी है मैं एक चीज़ को नहीं पढ़ूंगा नहीं बताऊंगा वहां पर देखो न एक बार मिसंद 2023 को जाकर देखो हर एक चीज़ों को मैंने यहां पर बताकर रखा हुआ अगर किसी बच्चों को लगता है कि सर इसक्रीन सौट लेने दो तो बिलकुल लेलो है ले च इसी से आने वाला है तो यह थियोरी को अच्छे से पढ़ लो पढ़ना नहीं समझना है और समझने के लिए मिसंद 2023 के अंतरगार जो प्ली लिष्ट बना हुआ है कच्छ दस्वी विसायगरित के वहां पर जाए समझे और इसको याद कीजिए समझे जैसे अभी है इसको अ कोई रेखा एक विरित को अलग अलग बिन्दूवा पर प्रतिछेद करती है तो उसे छेदक रेखा कहते हैं इसका क्या मतलब होता है बच्छों चुत्र के सहात्य से मैं जादा अच्छे तरीके से आपको समझाता हूं जब कोई रेखा एक विरित को तो सबसे पहले हम यहा हुआ है विरित क्या बना देखा थे विरित का केंड्रा वित का केंड्र होता है यहां पर भी मैंने विरित के केंड्रा के बारे में लिखवा था अब किया हुखोता है और वृत देना है तिरिकर कहते हैं को हम उसके प्रदसित करते हैं घृतराकी linya यहाँ पर बुला गया हम उसे चेडु करती है तो उसे करेखा करते हैं याने कि बच्चों एक बनाएंगे एक रेखा बनाएंगे सब मैंने यहां पर एक रेखा बनाया यह जो विरित pię के दो अलग अलग बींडू याने की मानने थें कि यह बिंदु आ है और यह भी जो रेखा है एल यह जो और भी और चृपि को परतिछेद कर रहे हैं तो यह जो रेखा Hill है ना यही बच्यों आप सर गभी आपको मिलने वाले हैं ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ बाते दी गई है क्या बिल्कुल दी गई सर वृत्त की अवर्ट का इस पर से रेखा क्या होता चलिए फड़ते हैं ताकि आपको समझ में आए एक समतली सीधी रेखा एक संतली है क्यों ऋरे जो वृत्त को एक बिंदू पर छूती हुवी जाती है वृत्त की इस पर से रेखाẩ कला ई प्रसट बनाएंगे यहां पर एक वृत्य और की कि मेने यहां बेख्व आपको दिखा दिया यहे वह बन चुका है वूरित अब बोला गए है कि समतली रहए एक समतली रहत्र जो वृत्यका एक एक बिंदू को मात्र एक बिंदू को छूकर जाने वाल एक एक तो इस प्रकार से ठीक है किस प्रकार से आप बना दो एक रहता यह जो रहा है वो इस वृत के इस वाले करते हुए जा रही है यह बृत का सर यह हुआ केन defense से परिधी तक कि कि बिंदु तक की दूरी सर यह कहला आदा तरुजय जिसे हम आर से प्रदशित करते हैं क्योंकि okों बोलता है रेडियम्त का रा चुका तो यह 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 आपको दिखरारी सर्ज्छल है् वह इस वृत के केवल और केवल एक ही बिंदू को इस पर से करते हुए जा रही है तो यह कला तर वृत कि इस पर से रिखा कलाती है ठीक है सर आगे कुछ और दिया गया क्या बिल्कुल दिया होगा आजाओ आज तुर्याइट आप एक सब्स Terry eli on Eash दो ऐसे चत्रबूश को कहते हैं पर स्थित्थ हो किसी चक्रिश मृत्त की परिधी कोणों का योग एक सवस्तियंस होता है most important line 117 निस होता है चक्रीध चतुरभुष के आमने सामने के टोरों का योग एक सवस्तिय रही पूछ भी सिर्ख से आपके में चल रहा होंगे डा우ट तो पुछ ढालो पुछ डालो आजाओ है चट्रंज के साहता से नहीं हो तो इसको छित्र की सहाता से सम्झाता हो तो चारों जो शिर्षा किसी वृत्त के परिधी बनाकिया है आप यहां पर मैंने बनाए एक वृत्त बना दिया है अब यहां पर हमें एक ज Botsky चक्री चत्रभूज बनाना है देखो चक्री चत्रभूज में कैसे बनाने वाला हूं आजा देखनों यहां पर मैंने एक बिंदू लिया ठीक है यहां पर मैंने एक बिंदू लिया यहां पर मैंने एक बिंदू लिया और यहां पर भी मैंने एक बिंदू लिया सभी को मिला द करेंगे इसको स्तमिला दो यह सर मिलचुका अब क्या करेंगे सर इसको समिला देते हैं देखो यहां पर आपको एक चतरभुज दीख रहा होगा चतरभुज करना महीं क्या सर इसको नाम में देते हैं A B C C और ये डी सर हमें एक यहां पर नहीं चार्वभुज दिखरा एबी सीडी जो कि चक्रीच अरूबुज होने वाला क्यों कि इस चत्रूभुज के जो चारों सीर सा है वो कहां पर इस थी था बच्छो यह वृत्त के परिधी पर इस तिता है इसलिए इसको हम क्य यहां पर देखो। हमने सामने को कैसे बनेगे microscopal सामने का जो कोड़ा सारी यह कहलाएगा मात्याइख यानिकी कोड़ ए अरियक कोड़ी दोनों कोड़ों का सरय योग कहलाएगा एकस्व एस्पिंच क्या हो आपको यही चित्र दे दिया गया है और कोड़ सी का मान चलो बोल दिया गया है 110 अंस है कोड़ सी का मान आपको दे दिया गया सरे 110 अंस है एक चक्री चत्रफुच दिया गया है जिसमें बोला गया है कि कोड़ सी और यह कोड़ भी दोनों क्या बच्छो चला दोनों क्या है आ समने का योग कोड सी कीक्रमान उल्लेडी दे दिया गया तो कोड B धन कोड सी कमान 110 चिपकाएंगे बराबर के बात सतर यह से मिल जाएगा क्या मिल चुका बच्चो सब्सक्राइब कोण सी कमान यदि 110 अंस दिया गया तो कोण बी कमान कोण बी कमान बच्चों सब्सक्राइब से पूछा जा सकता है तो जैसे पूछेगे उसी के एक औरिंग हमें जवाब दे देना ठीक है इतना कॉंसेट अगर आपने सिख लिया है तो अध्याएब बारा के जितने भी बड़े अराम से ₹ी जो लेना ठीक है यह सर हो चुकर अध्याएबारा अध्याएबारा का मोस्ट इमपोर्टन को इस तर बिल्कूल इसको ले लो लगा लगा लो अपने फॉन का बना लो इसको अ कि भी मेश्व यह गप लेगा जब तक आपका और एक्जाम न हो जाए तो यह आपको मिल जाएंगे सारे सुल्विस्टन आपको मिसंद जार तेसके अंतर गफ मिल जाएगा लेकिन इतने ही कुश्चन तक आपको सीवित नहीं रहना है आपका जो भूख उस भूख को बढ़ा कर रहो जितना कोश्चन में देने वाला हूं उससे ज्यादा कोश्चन बढ़ाने के आप छंता रखो बिशसे और कोश्चन को कर लिए और कुछ को सांत नहीं होने चाहिए यह कोश्चन को पहले करना उसके बाद और कोश्चन की आप जाएंगे मिसंद होजार तेज्म करते रहने बारवर करते रहना है ठीक चलिया अध्याय थेरा की बारा में कुछ कमेंट नहीं करोगा उसी के बारे में तो बात करने स्क्रीन साट लेने के टाइम दूंगा मैं सर यह अध्याद 13 का होने वाला अध्याद 13 सबसे इजी चप्टर होता है अध्याद 13 में को भी फॉर्मूला वगरा कुछ भी नहीं आता है यहां पर करना क्या रहता है जो प्रस्ट में दिया गया उसको पढ़ना है और जो जो बोल और पांच नंबर पक्ते और चारों को करने का तरीका मैंने मिसन 2023 के अंतरगत बताया हुआ है बिल्कुल प्लेइलिस्ट बनी हुए आप ही लोगों के लिए बनाकर सजाया गया है उसको जाकर आप एक बार देखिए तो सही एक बार विजिट तो करिए मजा जागा को मजा थाओं कि यहां पर आपने चार को सिन बता दिया ठीक है यहां से हमें से क्या होता है आपको आपको दो परकार के कोश्यतन पूछ बोट अगर पुछेगा तो परीगत विरिष्त से नहीं पूछेगा चुकि ये पांच नमबर ये आते पांच नमबर की कोस्ट में मिंहें तो पाहले प्रकार के किया रहाएं या तो लुसको नहीं रुआ। इमस्ट पोड़े ओर प्रस्ता और को मिलेगा मिषन 2030 के अंतरगत उसको भी कर लेना है पहले इंप्रस्णों के तयारी करेंगे बांकी बांकी जो मिशन 2030 में करवाया हुआ हूँ उसको भी देख लेना है ठीके बच्चों तो आज की इस क्लास में आपको अध्याय आपका ग्यारा बारा और तेरा तीनों अध्यायों को बता दिया मैंने तीनों को एक सांथ इसलिए करवा तक क्यों करते है सब्सक्राइब करते सब्सक्राइब तरह सब्सक्राइब हैसे में तीनों अध्यायों के एक सांथ tomatoes most important question को बताने वाला हूं थीक है तब तक के लिए आप क्या करेंगे जो मैं अभी तक आपको most important question बता चुका उसको बार बार करना एक बार नहीं बार बार उसको प्रेक्टिस करना है तो बस प्रेक्टिस करते हैं बच्चो आज किस क्लास को में पर खतम करते हैं अगले क्लास में वापस ते मैं अगले तीन अध्यायों के most important question के बारे बता दूँगा तब तक के लिए thank you very much